हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आरती, स्वागत है आपका मेरी किचन में। राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे बचे हुए आटे से, गुथे हुए आटे से नाश्ता बना के तैयार करेंगे और ये बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक है। बच्चे अगर नहीं खाना पसंद करते हैं रोटियां तो आप इस तरह से बना के खिलाइए, खुश हो जाएंगे और कुछ भी इसमें मेहनत नहीं है, झटपट से तैयार हो जाता है। रेसिपी पसंद आए तो Please Like, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने दो कच्चे आलू लिए हैं, इन्हें धोकर छील लिया अच्छे से। आलू को ग्रेट कर लेंगे और मैंने ये थोड़ा पतला पतले पतले लच्छे निकले इसलिए मैंने थोड़ा सा ये छोटे वाला ग्रेटर लिया है। आप भी इसी तरह से कद्दूकस कर सकते हैं और इस तरह से तैयार हो जाएगा। फिर इसे पानी में डाल के एक बार वॉश करके और फिर अच्छे से पानी बिल्कुल निकाल देना है इसका, अच्छे से निचोड़ेंगे। इस तरह से आप नाश्ता तैयार करेंगे तो बिल्कुल भी आपको समोसे कचौरी की याद नहीं आएगी। पानी में धो के निचोड़ लिया इसे अच्छे से और इस तरह से निचोड़ने से आलू काला नहीं पड़ता है। अब आलू में हम सबसे पहले डालेंगे कटा हुआ धनिया, दो हरी मिर्च कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे, नमक स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे। इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे आधा चम्मच चटपटा बनाने के लिए, थोड़ा सा हल्दी, हल्दी पाउडर बहुत कम डालेंगे, थोड़ा सा ही डालेंगे और थोड़ा सा इसमें डालेंगे खट्टेपन के लिए अमचूर पाउडर, आधा चम्मच इसमें ऐड करेंगे धनिया पाउडर। और अब हम इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच बेसन। बेसन को अच्छे से इसमें मिक्स कर लेंगे चलाते हुए और फिर हम जब ये मिक्स हो जाएगा अच्छे से बेसन तो इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए इस तरह से पहले मिक्स कर लेंगे और फिर इसमें हम डालेंगे थोड़ा, एक साथ पानी नहीं डालना, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए क्योंकि हमें इसका थिक पेस्ट तैयार करना है, बहुत ज़्यादा पतला नहीं तैयार करना है, इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हिसाब से पानी डालेंगे। और इस तरह से ये मुझे लग रहा है थोड़ा गीला हो गया है, नमक डालने की वजह से आलू कई बार पानी छोड़ता है, तो इस वजह से मैंने आधा चम्मच, छोटा आधा चम्मच बेसन डाला है। इस पेस्ट को बस इतना ही थिक रखना है, इससे ज़्यादा इसे पतला नहीं करना है बिल्कुल भी। और इसी तरीके से इसे तैयार कर लेंगे। अब चलिए जो मेरे पास गुथा हुआ आटा रखा हुआ है इसे हम थोड़ा सा मल लेते हैं और उसके बाद इसमें से काटूंगी मैं बड़ी बड़ी दो लोइयां काट लेती हूँ। आप चाहें तो छोटी छोटी लोइयां भी बना सकते हैं, लेकिन बड़ी लोई काटने से समय की बहुत बचत हो जाएगी, एक बार में ही काफी सारा नाश्ता तैयार हो जाएगा। इस तरह से मेरे थोड़ा हाथ में चोट लगी तो मैं एक ही हाथ से बेल रही हूँ। इस तरह से इसकी आटा लगाकर, सूखा आटा लगाकर इसे बेल लेंगे और एक बड़ी सी रोटी बना के तैयार करेंगे। और बिल्कुल इतनी ही जितनी रोटी आपके घर में पतली बनती है उतना ही आप रोटी को पतला बनाइए। और इस तरह से एक गिलास या कटोरी की मदद से छोटी छोटी इसकी पूरियां काट लेंगे। यकीन मानिए फ्रेंड्स, ये नाश्ता इतना टेस्टी और क्रिस्पी बनके तैयार होता है कि बच्चों को, बड़ों को, सभी को बहुत पसंद आएगा। और आप इसे नाश्ते में भी खा सकते हैं और डिनर में भी खा सकते हैं। अब इन छोटी छोटी पूरियों को हम तवे पर सेक लेंगे और तवे पर ही सेकेंगे। इन्हें हम गैस पे या चिमटे से, जैसे हम गैस पर सेकते हैं रोटियां, बिल्कुल रोटियों को जैसे हम तवे पर सेकते हैं इस तरह से सेकेंगे, अलटते पलटते, और इस तरह से इन्हें पलट लेंगे एक साइड से सेकने के बाद और पलटे की मदद से इन्हें फुला लेंगे। इस तरह से बचा हुआ आटा भी काम आ जाएगा और टेस्टी भी और क्रिस्पी भी, किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आपने ये बचे हुए आटे से नाश्ता बना के तैयार किया है। इसी तरीके से देखिए सारी रोटियां फूल गई हैं और अब हम दूसरा बैच भी तैयार कर लेते हैं। इसी तरह से सारी रोटियों को एक ही बार तैयार करके जितना भी आपको नाश्ता बनाना है सारी एक बार सेक लेंगे।
इस तरह से आटा बिल्कुल भी कच्चा भी नहीं रहेगा और टेस्ट में एकदम बेस्ट है ये। बहुत ही लाजवाब रेसिपी, आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है, बनाइएगा जरूर। सारी रोटियां बना के मैंने तैयार कर ली हैं। अब हमने जो आलू और बेसन का पेस्ट तैयार किया था इसे रोटी पर लगाएंगे, दोनों तरफ से अच्छे से लगाएंगे, अलटते पलटते इस तरह से लगाकर अब हम इसे गरम गरम तेल में फ्राई करेंगे। है ना बिल्कुल आसान और बहुत ही क्रिस्पी, एक बार जरूर ट्राई कीजिएगा। इस तरह से हम तेल में इसे फ्राई करेंगे और तेल का फ्लेम हाई रखेंगे, क्योंकि जब भी हम आटे की, Gehu Ke Aate की बनाते हैं कोई भी रेसिपी तो उसके लिए तेल का फ्लेम हाई रखना चाहिए, जिससे कि आटे में तेल ना जाए। इस तरह से उलटते पलटते गोल्डन फ्राई इन्हें कर लेंगे और कोई भी नहीं पहचान पाएगा फ्रेंड्स कि ये आपने बचे हुए आटे से बनाया है। बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा। आपसे बार बार रिक्वेस्ट करिए, बना के जरूर देखिएगा, ट्राई जरूर कीजिएगा। और रेसिपी पसंद आए तो मुझे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। अब देखिए ये अच्छे से फ्राई हो गई हैं। आप इन्हें रोटी का पकौड़ा भी बोल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी रोटी का वड़ा पाव भी बोल सकते हैं, बहुत ही टेस्टी। इस तरह से हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेंगे और देखिए कितना क्रिस्पी और टेस्टी बन के तैयार हुआ है। कलर से ही लग रहा है ना, खाने का मन कर रहा है ना, बहुत ही टेस्टी लगता है। मैं तो जब भी आटा बचता है तो ये ज़रूर ट्राई करती हूँ और ये ज़रूर बनाती हूँ, बहुत ही टेस्टी लगता है। और मैं कोई भी रेसिपी ऐसी शेयर नहीं करती फ्रेंड्स अपनी यूट्यूब फैमिली से जिससे कि वो रेसिपी ख़राब बने। आप वीडियो पूरी देखिए स्किप किए बिना, और इतना कीमती समय देने के लिए उसके लिए thank You For Watching friends. बनाइए, खिलाइए। जाते जाते एक बार फिर से अगर रेसिपी अच्छी लगे तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा। Bye bye friends.